जय हिंद साथियों, आशा करता हूं कि आप सभी ने Indian airforce non combatant की भर्ती में अपना आवेदन कर दिया होगा। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे उन इम्पोर्टेंट गलतियों के बारे में जिनके कारण आप सभी का जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो सकता है। तो किन किन गलतियों के कारण आपका फॉर्म रिजेक्ट हो सकता है, आपने वो गलतियां की हैं या नहीं की हैं, आप सभी को कमेंट करके ज़रूर बताना है। साथ ही आपका Admit Card कब आएगा, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी के सभी डाउट क्लियर करने वाला हूं, तो इस वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक जरूर वॉच करना। आपको Indian airforce non combatant के Syllabus के बारे में जानकारी नहीं है तो मैं आप सभी को बताना चाहूँगा, मैंने आप सभी को लिंक वीडियो के कमेंट और डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड करा दिया है। आप वहां पर आकर इस भर्ती के Syllabus के बारे में जानकारी चेकआउट कर पाएंगे कि आपको किस किस टॉपिक से यहां पर कितने क्वेश्चंस आपको देखने को मिलने वाले हैं। इसके अलावा आपको टॉपिक वाइज यानी कि आपको किस सब्जेक्ट से किस टॉपिक से आपको यहाँ पर क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, आपको यह जानकारी भी यहाँ पर दी गई है। साथ ही फ्रेंड, जो भी आपके 2019 के बाद Indian airforce non combatant के एग्जाम कंडक्ट कराए गए उन सभी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन मैंने आप सभी के लिए उपलब्ध करा दिए हैं। आप यहीं से आपको लिंक जो वीडियो के कमेंट और डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराया गया है, आप वहीं से इस भर्ती का जो प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आप सभी के लिए तैयार किए गए हैं उन सभी को आप सभी डाउनलोड कर पाएंगे। क्योंकि फ्रेंड्स, यहाँ पर जो आपका एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है उसमें आप सभी के यहाँ पर 90 से 95% जो आपको क्वेश्चन देखने को मिलेंगे वो आपको प्रीवियस ईयर के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे। नहीं आपका 20 नंबर का यहाँ पर एग्जाम होगा, तो फ्रेंड्स उसमें से आपको यहाँ पर 17 से 18 क्वेश्चन आपको प्रीवियस ईयर के ही आप सभी को मिलने वाले हैं। तो यदि आप एक मीडियम स्टूडेंट हैं तो आपको यहाँ पर प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से ज़रूर तैयारी करनी चाहिए। अभी देखिए फ्रेंड्स, मैं आप सभी को बताना चाहूँगा कि आपको आपने यदि यहाँ पर ये गलतियाँ की हैं तो आपका जो फॉर्म है वो आपका यहाँ पर रिजेक्ट होने के बहुत ज़्यादा चांसेज हैं। तो फ्रेंड्स, आज की वीडियो में आपको ऐसी कुछ पांच मिस्टेक बताने वाला हूँ, यदि उन्होंने आप यदि आपने वो गलतियाँ की हैं तो चांसेज है कि आपका जो Admit Card ना आए। देखिए फ्रेंड्स, सबसे पहले आपकी गलती है डाक टिकट। देखिए फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता होगा, आप सभी ने अपना जब फॉर्म फिलअप किया है तो आपने वहाँ पर एक अंदर छोटा वाला लिफाफा रखा होगा। यदि उस आप सभी ने उस एनवेलप पर दस रुपये का डाक टिकट नहीं लगाया है तो आपका फॉर्म यहाँ पर रिजेक्ट हो जाएगा। इसके बाद फ्रेंड्स सेकंड है आपका चार पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ। देखिए फ्रेंड्स, दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ आपने अपने फॉर्म पर चिपकाए होंगे। इसके अलावा दो पासपोर्ट साइज फोटो यदि आपने अलग से नहीं रखे हैं तो भी चांसेज है कि आप सभी का जो फॉर्म है वो आपका रिजेक्ट हो जाए। नेक्स्ट है फ्रेंड्स आपका डॉक्यूमेंट सेल्फ अटेस्टेड। देखिए फ्रेंड्स, जो भी आपने डॉक्यूमेंट अपने फॉर्म के साथ में रखे हैं, जैसे आपने टेंथ की मार्कशीट, ट्वेल्थ की मार्कशीट, आधार कार्ड, जाति निवास, जो भी आपने डॉक्यूमेंट रखे हैं, जो भी आपके इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट थे, यदि उन डॉक्यूमेंट को आपने सेल्फ अटेस्टेड नहीं किया, यानी उन डॉक्यूमेंट पर आपने नीचे की तरफ अपने सिग्नेचर नहीं किए, तो भी चांसेस है कि आपका जो फॉर्म है वो आपका रिजेक्ट हो जाए।
फ्रेंड्स नेक्स्ट आपकी मिस्टेक रहने वाली है। देखिए आपको यहाँ पर डॉक्यूमेंट को लेकर यदि आपने कोई भी यहाँ पर डॉक्यूमेंट नहीं रखा है तो चांसेस है कि आपका जो फॉर्म है वो आपका रिजेक्ट हो जाए। यदि आपने जैसे एजुकेशन क्वालिफिकेशन सर्टिफिकेट अपना नहीं रखा है, आपने निवास प्रमाण पत्र नहीं रखा है, यदि आपने एस सी एस टी या ओ बी सी कैटेगरी से अपना फॉर्म अप्लाई किया और यदि आपने जाति प्रमाण पत्र नहीं रखा है, आपने आधार कार्ड नहीं रखा है, आपने लिफाफा नहीं रखा है, दो पासपोर्ट साइज फोटोग्राफ नहीं रखे, तो भी आपका फॉर्म यहाँ पर रिजेक्ट होने के चांसेज हैं। देखिए फ्रेंड्स आपका नेक्स्ट यहाँ पर आपकी गलती है, यदि आपने जब अपना फॉर्म फिलअप किया होगा वो आपने स्मॉल लेटर में फिलअप कर दिया है तो भी आपका जो फॉर्म है वो आपका यहाँ पर फ्रेंड्स रिजेक्ट हो जाएगा, क्योंकि फ्रेंड्स जो भी आपके OFFLINE FORM आते हैं वो आपको कैपिटल लेटर में यहाँ पर भरने होते हैं। यदि आपने अपना फॉर्म स्मॉल लेटर में फिलअप किया है तो भी चांसेस हैं कि जो आपका एप्लीकेशन फॉर्म है वो आपका रिजेक्ट हो जाए। देखिए फ्रेंड्स ये आपकी कुछ गलतियां थी, यदि आपने इनमें से कोई भी गलती नहीं किया तो हंड्रेड परसेंट आप सभी का फ्रेंड्स Admit Card आने वाला है। कुछ यहाँ पर स्टूडेंट का डाउट था कि भाई हमने यहाँ पर अपना जो करेक्टर सर्टिफिकेट है, जो यहाँ पर चरित्र प्रमाण पत्र है वो नहीं रखा है, क्या हमारा जो फॉर्म है वो रिजेक्ट हो जाएगा? देखिए फ्रेंड्स यदि आपने चरित्र प्रमाण पत्र नहीं रखा है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। जब आप अपना एग्जाम देने जाएंगे तो आपको अपना या तो कॉलेज से या आपको अपने गांव के सरपंच या प्रधान से आप सभी को वहां पर करेक्टर सर्टिफिकेट बनवा लेना है। उस करेक्टर सर्टिफिकेट को आप जब अपना एग्जाम देने जाओगे तब भी आप लेकर जा सकते हो। उसके कारण यदि आपने अभी नहीं रखा है तो आपका फॉर्म रिजेक्ट नहीं होगा। यदि बात करेंगे आपके Admit Card को लेकर तो फ्रेंड्स आप सभी के जो Admit Card है यहाँ पर आपके पंद्रह सितंबर से आप सभी के Admit Card दस से पंद्रह सितंबर के बीच आप सभी के जो Admit Card है वो आप सभी के आने शुरू हो जाएंगे। आज की वीडियो में इतना ही फ्रेंड्स। मैंने आपको बताया कि यदि आपने इनमें से कोई भी जो भी मैंने आपको गलतियां बताई यदि आपने नहीं किया तो आपका हंड्रेड परसेंट Admit Card आने वाला है। साथ ही फ्रेंड्स यदि आप प्रीवियस ईयर क्वेश्चन यहाँ से प्राप्त करना चाहते हैं तो आप यहाँ से previous year question PDF download कर सकते हैं, क्योंकि आपका नाइन्टी से नाइन्टी फाइव परसेंट आपका जो पेपर होगा वो आपका प्रीवियस ईयर पर आधारित होगा। यहाँ पर फ्रेंड्स कभी-कभी ऐसा भी होता है कि कुछ कुछ सेंटर पर हंड्रेड परसेंट भी जो पेपर है वो प्रीवियस ईयर से फंस जाता है, क्योंकि जो आपके पिछले आपके जैसे जो आपका दो हज़ार उन्नीस में एग्जाम कंडक्ट कराया गया था, जैसा कि आप सभी जानते हो इसका ऑफलाइन एग्जाम कंडक्ट कराया जाता है। तो होता क्या है कि जो इंडियन एयरफोर्स के वहाँ पर चीफ होते हैं वो आपको वही दोबारा से वही यहाँ पर आपको पेपर दे देंगे और वही पेपर आपको सॉल्व करना होगा। तो इससे आपको यहाँ पर हंड्रेड परसेंट भी चांसेज होते हैं कि आपको प्रीवियस ईयर से आपको हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन देखने को मिल जाए। आशा करूंगा कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें। आज की वीडियो में इतना ही। जय हिंद, जय भारत।